हमारी लड़ाई इन तीन काले कानूनों के साथ साथ सत्ता, बिकाव मीडिया, धेरो गलत जानकारियां और हाड पिगलाती सर्धी से भी है यकीन मानना अगर आज मैं यहाँ पर नहीं आती तो मैं मेरे पापा को बार बार शरुंदा करती कि मैं तो जोटी बच्ची थी अकेले सफर नहीं कर सकती थी लेकिन आप तो खुदे किसान हो आप क्यों नहीं गए कि मत छेड किसान को लड़ना मुश्किल होगा वरना ऐसा लिखेंगे इथियास कि पढ़ना मुश्किल होगा यहाँ पर उपस्तित सभी किसान योद्धाओं मात्ताव बेहनों को मैं दिल की गहराईों से सलाम करती हूँ आज इस किसान में हबारत को एक महिने से अधिक वक्त बीच चुका है किसान इन सरहदों पर डटा हुआ है यह सरहदे गुरोग की सरहदे है यह सरहदे दादा छोटू राम की सरहदे है यह सरहदे चौदरी चरण सिंग की सरहदे है यह सरहदे ताउ देवी लाल की सरहदे है यह सरहदे बाबा टिकेत की सरहदे है ये सरहदे संसत को घेरे किसानों के वजूत की सरहदे हैं इन सरहदों में इतनी ताकत है कि आपकी इस छोटी बेटी को मध्य प्रदेश से आहा ना पड़ा देश के पूर प्रधान मंतरी अटल विहारी वाजपेह जी ने कहा था कि बाधाय आती है आए गीरे प्रले की घोर घटाएं पाओं के नीचे अंगारे सिर पर बरसे यदी ज्वालाएं निजहातों में हस्ते हस्ते आग जला कर चलना होगा जलना होगा जलना होगा यह अंदोलन कोई छोटा मोटा अंदोलन नहीं है यह कर थैसी गख्त का निर्माण हो रहा है जो इस वक्त आकर निकिसानों के दी सड़कों पर ना बैठा तो आने वाले वक्त में उनकी ओलादे कूछेगी लिजाब उस अंदोलन के समखों में सड़कों पर बैठे थे या नगी बैठे थे हमारे इसकी सान अंदोलन ने फुरी दुनिया में एक इंसाल का यंपिन है दुनिया से राण है इतना बड़ा मानों समूख सांजीपूर तरीके से अनुशाशन ये साथ अंदोलन कर रहा है मताओ के चूले भिन सड़कों पर पक्के होड़ा है हो रहे हैं, होश में आजाए हुकुमात, तेरे घर कच्चे हो रहे हैं, तेरे घर कच्चे हो रहे हैं, यकीन मानना, अगर आज मैं यहां पर नहीं आती, तो मैं मेरे पापा को बार बार शरुंदा करती, कि मैं तो जोटी बच्ची थी, अकेले सफर नहीं कर सकती थी, लेकिन आप तो खुद एक किसान हो, आप क्यों नहीं गए, लेकिन मेरे पापा हमेशा जमीन से जुड़े मुद्दों के लिए आगे रहते हैं, पापा कहां अच्छा हुआ, कि आज आप मुझे यहां लेके आ गए, और मेरे भविष्ची के सवालों से बच गए, क्योंकि जब इस आंदोलन का इथियास लिखा जाएगा, तो कहा जाएगा, कि लहु में भीगे तमाम मुसम गवाही देंगे, कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे वफा के रस्ते का हर मुसाफिर गवाही देगा, कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे, शेहर का सूरज गवाही देगा, कि जब अंधेरों की कोक से निकलने वाले, ये सोचते थे, कि कोई जुगनू बचा नहीं है, तो तुम खड़े थे, तुम खड़े थे, तुम खड तुम्हारे भाई, तुम्हारे बेटे, तुम्हारी बेने, तुम्हारी माए, तुम्हारी मिटी का जर्रा जर्रा गवाही देगा, कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे हमारी धर्ती के जिस्म से जब हवस के मरे सियाह जो हो की तरह चिम्टे हुए थे तो तुम खड़े थे तुम खड़े थे तुम्हारी हिम्मत तुम्हारी यज्मत तुम्हारी हिम्मत तुम्हारी यज्मत और इस्तिकामत तो वो हिमले है जिसकी चोटी तक पहुँचना ना पहले बस में रहा किसी के नाने वाले दिनों में होगा सौ आने वाली तमाम नसले गवा ही देगी कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे तुम खड़े थे हमारी लड़ाई इन तीन काले कानूनों के साथ साथ सत्ता, विकाव मीडिया, धेरो गलत जनकारियां और हाड पिगलाती सर्धी से भी है घर परिवार, खेत खलियान, पशुओं से दूर रहकर भी किसान इस मुश्किल घड़ी में यहाँ पर डटा हुआ है मैं देश की आवान से आवान करती हूँ कि आप अपने देश के किसानों को बदनाम न करे उनका साथ देश या दोनों के हक की लड़ाई है, मिलकर सांजी लड़ाई लड़ें मैं आखरी बात सत्ता से कहना चाहूंगी कि मत छेड किसान को लड़ना मुश्किल होगा वरना ऐसा लिखेंगे इथियास कि पढ़ना मुश्किल होगा कि पढ़ना मुश्किल होगा बोले सो निहास राम राम अगर आप परेशान हैं अपने घर और ओफिस में आई सीलन से और चाहते हैं अपने ओफिस को अच्छे से सजाना तो हम से कांटेक्ट कीजिए हम सजाएंगे आपके घर को 3D वाल पेपर से जी हां और आपको दिलाएंगे हमेशा के लिए सीलन और पपड़ी से चुटकारा तो उठाइए अपना पोन और हमें मैं दो चाहते हैं याले से डापते हैं आपको रहले को इसाल प्रेंपला को अच्छे जी है डीक काனा दो आटी इसली है여 तो YA ही बनुटकारा मैंज़ कर दो आधिस।